स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल sgfoodworld में। आज मैं आप सबके लिए एक स्पेशल रेसिपी लाई हूँ जिसका नाम है शाही पनीर। इसका नाम ही शाही नहीं है, ये रेसिपी भी बहुत शाही है। अगर आप नॉर्मल सब्जियाँ खा खा के, नॉर्मल recipes बना बना के बोर हो गए हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। शाही पनीर की ये रेसिपी बनाने में बहुत ही आसान है। रेसिपी की शुरुआत करने से पहले sgfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। शाही पनीर को बनाने के लिए मेन Ingredients पे नज़र डाल लेते हैं। चलिए बनाते हैं शाही पनीर। एक कढ़ाई लेंगे और मीडियम हॉट गरम कर लेंगे। ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून घी। अब डालेंगे चुटकी भर हींग और साथ ही डालेंगे 1 टीस्पून जीरा। अच्छे से सौटे कर लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। अब ऐड करेंगे 4 medium size Onion, जिसे किसी भी शेप में आप काट सकते हैं। मैंने लंबे शेप्स में काटा है। इसमें एक्यूरेसी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसको एट द एंड पेस्ट ही बनाना है। अच्छे से सौटे करते जाएंगे। थोड़ा सा ये आप देखेंगे ट्रांसलूसेंट कलर हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून। किसी भी कंपनी की ले सकते हैं या आप घर पे भी बना सकते हैं। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब ऐड कर देंगे 3 medium size टमाटर, जिसे भी आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैंने इसे ट्रायंगल शेप में काटा हुआ है। अब ऐड करेंगे छोटा टुकड़ा अदरक का, जिसे जैसे मर्जी शेप में आप काट सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे मसाले, 1/4 टीस्पून haldi, 1 tsp salt, 2 teaspoon dhaniya powder, 1 teaspoon kitchen king paneer masala. अच्छे से सौटे करके मिक्स कर लेंगे, सारे मसाले अच्छे से भुन जाएं ताकि। अब मिक्सी लेंगे और ये ग्रेवी जो हमने रेडी की है वो उसमें ऐड करेंगे ठंडी होने के बाद। साथ ही साथ इसमें ऐड कर देंगे 15-16 काजू और 2.5 टेबलस्पून मलाई। ये घर की फ्रेश मलाई है। मिक्सी में इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। बिल्कुल बारीक पेस्ट बनानी है। पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब कढ़ाई लेंगे और उसको मीडियम हॉट गरम कर लेंगे।
डालेंगे एक टेबलस्पून घी। फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। साथ ही ऐड करेंगे आधा टीस्पून degi mirch कलर के लिए। अब जो शाही पनीर की ग्रेवी हमने रेडी की थी वो ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सौटे करते जाएंगे। धीरे धीरे करके इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने दो से सवा दो कप पानी इसमें ऐड किया है। मिक्सी में जो ग्रेवी लगी थी उसको भी वेस्ट नहीं जाने दिया, उसको भी पानी से निकाल लिया है। आप भी एक बारी में पानी ना ऐड करें, धीरे धीरे करके ही ऐड करें। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून garam masala, साथ ही साथ डालेंगे एक टीस्पून kasturi methi। मिक्स करते जाएंगे। ऐड करेंगे तीन चौथाई टीस्पून अमचूर पाउडर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी है। बस आपको बॉईल लगवाना है इसे, तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे ढक के एक बॉईल लगाने के लिए रख देंगे। तब तक आप अपना पनीर रेडी कर लीजिए। 150 ग्राम पनीर लेना है और उसे ट्रायंगल शेप में कट किया है मैंने। आप चाहें तो चौरस शेप में भी कट कर सकते हैं। बॉईल आ चुका है। अब इसमें पनीर के पीसेस ऐड कर देंगे जो हमने कट किए हैं अभी, और फिर एक बार ढक देंगे। लो फ्लेम पर आप इसे दो मिनट के लिए छोड़ दें। फिर जब आप चेक करेंगे तो ये ग्रेवी बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। मुंह में पानी आ रहा है ना आपके? मेरे भी आ रहा है। मैं ट्राई करती हूँ शाही पनीर, आप भी बनाएं और सह परिवार खाएं। इस मज़ेदार रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.